मुझे बस बताना था क्योंकि I'm sure कि आप लोग भी curious होंगे जानने के लिए कि अच्छाना क्या हो गया and congrats मुनावर और मुनावर की टीम को भाई कि जीत गया आप लोग दोस्तों आपको पता ही होगा कि Big Boss 17 की trophy मुनावर फारुकी के नाम हो चुकी है Big Boss 17 के grand finale में बाकि सब contestant आये थे लेकिन आपने देखा होगा कि finale में अनुराग डोवाल और खानजादी नहीं आये तो लोग ये जानना चाते हैं कि आखिर इनका Big Boss में ना आने का reason क्या था आपको बता दे कि Big Boss की finale में जाने से पहले अनुराग ने treat किया अनुराग ने लिखा आत्मसमान के लिए मैं उसकी जुटी तारी भी नहीं कर सकता इन्होंने ये tweet करके अपना reason के लिए कर दिया अब बात करते हैं खानजादी की तो खानजादी का एक वीडियो सामने आया है जिसमें वह परिशान होती भी नजर आ रही है क्योंकि उनका Instagram account सस्पेंड हो गया है तो अन्दाजा यही लगाया जा रहा है कि वह इस वज़े से ही फिनाले में नहीं आ पाई आप खानजादी की यह वीडियो के लिप देखिए I hope आप सब लोग ठीक होंगे पर मेरा यहाँ पे कुछ ठीक नहीं चल रहा है क्योंकि रहा है क्योंकि रहा है क्योंकि आप लोग भी कुरियोस होंगे जानने के लिए कि अच्छाना क्या हो गया पर हाँ we are working on it and it is on process so yeah and we are unstoppable video editing अभी भी चल रहा है दोस्तों आपको पता होगा कि लव कटारिया अभी से को सपोर्ट कर रहे थे लेकिन मुनावर के जीतने के बाद कटारिया ने मुनावर को बदाए दी आप खुद देख लिजिए भाई बहुत अच्छा फिनाले था और सो प्राउड अभीशेक भाई दोस्तों बात करते हैं फुकरा इंसान यानि के अभीशेक मलन की तो अभीशेक मलन को लगता है कि सलमान खान नहीं चाहते कि कोई भी अभीशेक नाम का बंदा बिग बोस की ट्रोफी जीते दोस्तों बिग बोस OTT सीजन 2 में भी टॉप 2 में एलविश और अभीशेक थे और अभीशेक हार गए थे तो इसी पर रियक्ट करते वे अभीशेक मलन ने ट्वीट कर लिखा सलमान भाई के आगे अभीशेक नाम का बंदा तो जीत ही नहीं सकता कभी बिग बोस 18 में आईश्मान नाम लेके इंटर करते हैं जिसके नेचे समराड भाई लिखे कि कोई बताओ सलमान भाई को कि हर अभीशेक बच्चन नहीं होता इसी पर अभीशेक मलन की भन प्रेणा मलन ने लिखा ये अभीशेक नाम में ही लोचा है कोई विग बोस 17 इंकुलूड्स सल्लू भाई रॉक्स दोस्तों आपको मुनावर और अभीशेक में से कौन जादर डिजर्विंग लगता है कॉमेट में जरूर बताएगा साथी वीडियो पसंद आयो तो लाइक कीजेगा और ऐसे अफडेट पाने के लिए हमारे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा